पार्टी ने जन्पत संभल में उन्नाव रेपकांट की पिडिता को नियाए दिलाने के लिए हस्ताक्षड किये इस वीशे में कॉंगर्स पार्टी की जिलाए दिर्ख विमलेश कुमारी ने कहा जिस तरह से बीचेपी ने आरोपी विदायक कुंदीप सेंगर का बचाओ किया है इसके विरोज में हम लोगों ने पीडिता को नियाय दिलाने के निये ये अभियान चलाया है ये कॉंग्रेस पार्टी तरफ से अचाशा अचाशा अचान चलाया है राज जिला कॉंग्रेस कमेटी प्रतेक ब्लॉक प्रतेक नगर बाड़ बाड़ में अलग अलग इस कैम्प लगा करके हम लोगों का मत ले रहे हैं कि हम उन्नाव की बेटी को नियाय दलाने के लिए हस्ताक्षा अभियान हम चला रहे हैं के लुगों का नाम और उनका मुबाइल नंबर उनका साइस के साथ उनकी सेहमती है कि यह विदायक सिंगर उसको सजा मिलनी चाहिए जल से जल सजाका कोई नगवर कमें कोई दौर के साथ मैटी के सांद नियार होना इसके बारे में हमारा यही कहना है कि देश की कोई भी बेटी हो यह तो नाव की बेटी है देश की कोई भी बेटी हो जिसके साथ कोई बाहुवली या कोई भी नेता इस तरीकी घटना करना की कोशिच करेगा या करेगा उसको शक्त-शक्त सजा मिलनी चाहिए कब तक भारत दे के साथ जिसके साथ जल्म हो रहे हैं साथ खड़ी रहेगी कआंधटे जेंड़ता मिला के हर हाल में लोह का जनसामरसन हमारे साथ से ताफ तरशेष ऺडता कर चार से दोंकी अन्याई करता रहा जेल अपने वार कई लाएक इसको इलाज की दरुबत नहीं है और अगले दिन वो मर गया वह ड़क्टर भी जिम्मेदार है उस मेडिकल रिपूर्ट को बनाने वाला यह सब साठ गाट है उत्रवेज सरकार की और योगी जी न्याय प्रिये बंते जरूर है लेकिन हो नहीं पाया है इंसे न्याय के बल सेंगर को जाती बादी आदा पर बचाने के लिए यह इसा करते रहे हैं अब उमीद है कि मानिय उच्टम नहेले ने लड़की को 25 लाख रुम मुआफजा दिलवाया है मैं यह मांग करता हूं उसके अधिवक्ता को भी मुआफजा दिया जाना चाहिए वो अकेला आदमी है उन्नाव दिले में जो सिंगर के खिलाफ जंडा लेके कड़ा हुआ है वन्नाव दिले के अधिवक्ताव ने भी मना कर दिया कि हम इसके खिलाफ नहीं बोलेंगे इवल ट्रॉली से टेट इनको सजा मिलने चाहिए बिकाज यह गलत है